दोस्तों, आप सभी ने सोनी लिव पर आने वाले वेब सीरीज Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi तो देख ही ली होगी। अगर नहीं देखी है तो जल्दी से जाकर देख लीजिए। ये एक बहुत ही अच्छी सीरीज है जो आप सभी को देखनी चाहिए एक परिवार के मार्मिकता को समझने के लिए। खैर, यह वीडियो हम इस सीरीज के बारे में नहीं बनाए हैं, बल्कि यह वीडियो बनाए हैं इस सीरीज के लीड एक्टर Nirmal Pathak यानी कि Vaibhav Tatwawadi के बारे में आपको बताने के लिए। इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के बाद सब जानना चाहते हैं कि आखिर ये निर्मल बाबू हैं कौन। तो चलिए बिना देरी किए हुए अब हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। Vaibhav Tatwawadi का जन्म 25 सितंबर 1988 को महाराष्ट्र के नागपुर में हुआ था। उनके पिताजी का नाम डॉक्टर विवेक तत्ववादी और माताजी का नाम लीला तत्ववादी है। वैभव अपने स्कूलिंग नागपुर से ही किए और फिर पुणे से वह मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएट हुए। वह स्कूल के दिनों से ही थिएटर करते रहे और फिर अपनी पढ़ाई खत्म होते ही साल 2011 में मुंबई का रुख कर लिए। उनको मुंबई में शुरुआती ब्रेक टीवी से मिला और वह कुछ मराठी शोज में काम किए। इसके बाद साल 2014 में उनकी पहली मराठी फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम था सुरज्या। हालांकि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कमाल नहीं कर पाई, लेकिन वैभव एक एक्टर के रूप में अपनी पहचान बना चुके थे। इसके बाद साल 2015 में उनकी एक और फिल्म आई कॉफी आनी बरच का ही। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कामयाब रही और वैभव ने भी सफलता का पहला स्वाद चखा। Vaibhav Tatwawadi मराठी के साथ साथ हिंदी फिल्मों में भी लगातार काम करते रहे और बाजीराव मस्तानी और लिपस्टिक अंडर माय बुरखा जैसी फिल्मों में दिखे। वह इसके बाद कंगना रनौत के साथ मणिकर्णिका फिल्म में भी दिखे। वह मराठी फिल्म इंडस्ट्री का एक जाना माना चेहरा बन चुके थे, लेकिन हिंदी ऑडियंस उनको अभी भी नहीं जान पाई थी। इसके बाद वह वेब सीरीज की ओर रुख किए। शुरुआत हुई थी साल 2020 से, जब वह जी फाइव के लिए फॉरबिडन लव में काम किए, लेकिन इस सीरीज का कुछ खास नाम नहीं हुआ और वैभव एक बार फिर से हिंदी ऑडियंस के लिए अनजान बने रहे। लेकिन साल 2022 में आई सोनी लिव की वेब सीरीज Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi ने उनको हिंदी ऑडियंस तक बेहतरीन ढंग से पहुंचाया। इस सीरीज में उनके परफॉर्मेंस को खासी तारीफ भी मिल रही है और लोग सीरीज के साथ-साथ उनके अभिनय की भी काफ़ी सराहना कर रहे हैं। उम्मीद है आगे आने वाले दिनों में वह कुछ और हिंदी फिल्म्स या वेब सीरीज में दिखाई देंगे। तो यही थी Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi के लीड एक्टर Nirmal Pathak यानी कि Vaibhav Tatwawadi की अब तक की पूरी कहानी। यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर करें। इस वीडियो के बारे में अपने विचार आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखें। साथ ही फिल्म्स, टीवी, ओटीटी और वेब सीरीज से जुड़े ऐसे ही वीडियोज़ को देखते रहने के लिए Bejod Films को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर टच कर लें। Thank you so much.